नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम सिजेंटा के isabion के ऊपर, जो कि एक ग्रोथ हार्मोन यानी कि एक टॉनिक का काम करता है। बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है, बहुत सारे दोस्त इसे इस्तेमाल भी करते हैं काफ़ी लंबे समय से, जिससे कि आपकी fruit setting, flowers flower setting, पौधे की ग्रोथ, जड़ों की ग्रोथ और भी बहुत सारे विकास पौधे में देखने को मिलते हैं, जिसके रिजल्ट्स आपको काफ़ी लंबे समय तक मिलते हैं। और पौधे में जो इसमें टेक्निकल रहता है डला हुआ, जो वो है amino acids, जो कि सभी जीव जंतुओं की ज़रूरत है। हम ह्यूमंस में भी, आदमी में भी इसकी चीज़ की ज़रूरत रहती है और पौधों में भी इसका बहुत बड़ा महत्व है। तो बात करते हैं इसके रिजल्ट्स, डोज वगैरह और प्राइजेस की, और कब कब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों, isabion जो सिजेंटा कंपनी का आता है वो लगभग जो है काफ़ी कॉस्टली है, हालांकि सस्ता भी नहीं है, काफ़ी महंगा प्रोडक्ट है और इसकी ज़रूरत सभी पौधों को होती है, आपके हर प्रकार के पौधों को है। आप बागवानी से ले लो, आप सब्जियों में ले लो, छोटी फसलों में ले लो, मोटा अनाज में ले लो, हर तरह की फसल में इसकी ज़रूरत रहती है। अगर आप इसमें थोड़ा सा जो है कॉस्टली भी है, इसका थोड़ा सा आप डाल भी देते हो डोज, तो आपको फसल से जो आप खर्चा करते हो वो काफ़ी ईजिली प्रॉफिट में निकल जाता है, क्योंकि ये उसकी बढ़वार में जो आपकी पैदावार है उसमें जो है कम से कम जो है 15 से 20% की जो है उसमें तेज़ी देता है, उसमें बढ़ावा देता है, जिससे कि आपका मुनाफा जो आप लगभग 500, 700, हज़ार रुपये खर्च करते हो वो आपका ईजिली पूरा हो जाता है। खासकर नकदी फसलों में आपको अच्छा इसका जो है रिजल्ट देखने को मिलता है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों इसके डोज़ की। तो डोज़ दोस्तों इसका रहता है आपका, अगर आप 15 से 16 लीटर की टंकी लेते हो तो उसमें आप इसको 30 से 35 एम एल डाल सकते हो, आपकी स्प्रे की स्पीड के अकॉर्डिंग और आपकी फसल कितनी बड़ी है। इसको आप छोटी फसल से लेके जो है जब तक आपकी फसल में जो है हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है उस तक, उस दौरान आप इसको कभी भी डाल सकते हो। लगभग जो है 2 बार अगर आप अपनी फसल में इसका छिड़काव करते हो तो सफिशेंट है, इतना कर आपके लिए काफ़ी है। 3 या उससे ज़्यादा बार इसकी छिड़काव करने की ज़रूरत नहीं है, या एक बार समय में जो आप इसको एक बार ही छिड़काव करें तब भी आपको बेटर रिजल्ट्स इसके पूरी तरह से देखने को मिल जाते हैं। आप इसको छोटी स्टेज में भी कर सकते हो, इवन नर्सरी में भी इसको कर सकते हो इसका इस्तेमाल। आप इसके जो है फ्लावरिंग स्टेज में भी कर सकते हो, जिससे कि फूल जो रहता है उसमें बढ़ावा आता है, आपके फूल जो है बढ़ते हैं, काफ़ी ज़्यादा फूल्स लगते हैं आपके पौधों में और फ्रूट भी ज़्यादा लगता है और उसकी झड़ने की जो समस्या रहती है वो भी दूर होती है। और इसी के साथ साथ जिन दोस्तों के पास जो है पानी की प्रॉपर सुविधा नहीं है या फिर ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, उस दौरान भी अगर इसका स्प्रे किया जाता है फ्लावरिंग स्टेज पे तो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन जो है पौधा दे देता है, क्योंकि amino acids जो है बेसिक नीड रहती है पौधे की, जो आराम से आप एक्सटर्नल तौर पे इसको दे देते हो। आप इसको ड्रिंचिंग में इस्तेमाल कर सकते हो। ड्रिंचिंग में इसका डोज थोड़ा ज़्यादा आ जाता है आपका। जैसे मैंने सोलह, पंद्रह से सोलह लीटर टंकी में आपको जो है स्प्रे में बताया कि आप इसको जो है तीस से पैंतीस एम एल डाल सकते हो। वहीं आप ड्रिंचिंग अगर करना चाहते हो, जड़ों में इसको देना चाहते हो, तो आप इसका डोज जो है पैंतालीस से पचास एम एल तक बढ़ा सकते हो। आइए दोस्तों आगे बात करते हैं इससे पौधे में होने वाले फ़ायदों के ऊपर कि क्या क्या उस इसके छिड़काव के बाद हमें उसमें देखने को मिलता है, क्या क्या हमें जो है फ़ायदे होते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों इससे जो है जड़ का विकास होता है पौधे की। जो सफ़ेद जड़ें निकलती हैं, जो बाद में एक आपकी बीच में से छोटी एक लंबी जड़ रहती है पौधे के, उसके बाद ब्रांचेज निकलती हैं, उससे भी छोटी छोटी ब्रांचेज निकलती हैं सफ़ेद जड़ें, जिनको काफ़ी तेज़ी से ये बढ़ाता है। यानी कि आपकी जड़ें बढ़ेंगी तो वो ज़्यादा भोजन कैप्चर करेंगी और पौधे को ज़्यादा भोजन सप्लाई करेंगी, वाटर, फूड जो भी उसके micronutrients की नीड है उससे उसको बढ़ाएगी। उसके बाद इसमें तने में जो कोशिका रहते हैं उसके विभाजन में काफ़ी ज़्यादा महत्व रोल निभाता है। जब उनका विभाजन होता है तो पौधा आपको पता है कि वो फैलावट लेता है, इसके पत्तियों में फैलावट करता है, आगे फ्रूट वगैरह फ्लावर की सेटिंग तो करता ही करता है। इसी के साथ साथ जब इतना कुछ हो जाता है तो आपके ऑटोमेटिकली जो है आपकी फसल में जो है काफ़ी विकास नज़र आता है। और इसी के साथ साथ ही ये प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को भी बढ़ाता है, जिससे कि पौधे में खाना बनने की प्रक्रिया होती है धूप की उपस्थिति में, तो उस चीज़ को भी ये फास्ट करता है और खाना काफ़ी तेज़ी से बनता है। खाना काफ़ी तेज़ी से बनेगा तो विकास ऑटोमेटिकली काफ़ी तेज़ होगा। और दोस्तों आपके फ्रूट का साइज़ भी बढ़ेगा, फल का साइज़ बढ़ेगा, आपकी सब्जियों के साइज़ बढ़ जाएगा, जिससे कि आपको थोड़ा ज़्यादा और मुनाफा होगा। मोटे अनाज में आपके बीज जो रहता है गेहूँ मक्का, उसके साइज़ में वृद्धि होती है, जिससे कि आपको फसल जो है पंद्रह से बीस प्रतिशत ज़्यादा मिलती है आपको। जहाँ आपकी एक क्विंटल निकलती है वहाँ आप ये जो एक क्विंटल दस किलो या एक क्विंटल बीस किलो के आसपास आपकी फसल देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ आप इसको बागवानी क्षेत्र में इस्तेमाल करते हो तो वहाँ पे आपको जो है आपकी फसल जल्दी पकती है। जैसे आम वगैरह हो गया, आपका सेब हो गया, उनमें जो है जल्दी पकावन आता है और उसका जो है थोड़ा साइज़ भी अच्छा रहता है और कलर में भी जो है काफ़ी ज़्यादा चमक आती है, जिससे कि बाज़ार में अच्छा बाज़ार भाव मिलता है और आपको अच्छा मुनाफा होता है। तो दोस्तों ये तो बात होगी कि इसको कब और कैसे और कितना इस्तेमाल करना है। इसके बाद दोस्तों एक सुझाव है कि आप जब भी इसका इस्तेमाल करें, आप इसको नर्सरी से लेके जो है लास्ट स्टेज तक इस्तेमाल कर सकते हो, पर जो बेटर रिजल्ट्स, ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स के लिए आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हो तो वो ट्रांसप्लांटेशन के कुछ दिन बाद यानी दस का दिन बाद आप इसकी ड्रिंचिंग कर लीजिए, एक बेटर ऑप्शन है। या फिर जब आपकी सब्जियों में या बागवानी क्षेत्र में सब फूल पड़ते हैं, जब फूल पड़ना शुरू होते हैं, जैसे कुछ एक जो है फ्रूटिंग में तब्दील होना शुरू होते हैं, उस बीच उस दौरान इसका छिड़काव करेंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और जो पौधे में तनाव रहता है, कभी बारिश ज़्यादा होती है, कभी धूप ज़्यादा होती है या कीट वगैरह का जो है आतंक रहता है, तो उस दौरान जो है उनसे भी जो है इसको रोकथाम मिलती है, कुछ राहत मिलती है। ये उनसे लड़ने के में, इसकी रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता को भी थोड़ा बढ़ा देता है। तो इसी के साथ दोस्तों, अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।